हिमाचो पदेश में पॉल टेखनीकल के चात्र की हत्या दो टुकणे में कटा शव मिला कुमार समहु गाउं का निवाजी था और वह 13 जुलाई से लिलापता था उन्होंने कहा कि कुमार का लोल में एक बॉल्टिक निकल कॉलेश में बढ़ता था राना ने कहा कि हत्याकान के संब्द में पुलिस को कुछ सुराग मिले हैं लेकिन इस समय वरस्तान चान नहीं किया जा सकती उन्होंने कहा कि इस मामले में शिकर ही इसको सुलचा लिया जाएगा फोलेन में जमीन मुआबजी को मिली राश्री में 143 करोड का गड़बर जाला फोलेन निर्मार में जमीनों के अतिक रहन पर दिये जाने वाले मुआबजी के लिए के इंद्र से मिली 25.48 करोड रुपए में 143 करोड रुपए की राश्री धन्राश्री का गड़बर जाला हुआ है ये गड़बर जाला तीन सान में वित्वच 2014, 15, 15, 16, 17 के बीच घटित धुआ था जो अब सामनी आए है तदकालीन हिवाचु पर देश्य सरकानी 25.48 करोड रुपए में से प्रिश्रास करोड के बढ़ते मामले रुकने का नाम नहीं ले रही है स्कूल के विद्यार्थियों पुलिस वास्ते कर्मियों सहित विबिन संस्थानों के प्रशिक्षू इसकी चपेट में आ चुके हैं बीते रोज की 130 लोग करोड संक्रमित हुए हैं कांगड़ा में मौजूदा समय म 758 सक्रिय मामले हैं इसलिए खत्रा बरकरार है और स्वास्ते विभाग भी बार बर अलर्ट कर रहा है बावजूद इसके नियमों के वहिलना हो रही है सुखद इसमें सिर्फ इतना ही है कि 125 स्वस्त भी हुए हैं जबकि मृत्युदर भी कम है अलंकि कुरोणा से संक्रमितो का ग्राप हर बार बढ़ता ही जा रहा है अब तक जिला में कुरोणा संक्रमित के 65,797 में मामले आ चुके हैं इन में 63,78 स्वस्त हो चुके हैं जबकि 1249 लोगों ने कुरोणा के करण दम तोड़ दिया है कांगणा में मौजूदा समय में 758 सक्रिय मामले हैं मनाली उदयपुर पांगी मार्ग बार आने से ठप आज भी कई जिलों में बारिश के असार प्रदेश में जारी बारिश के बीच मनाली उदयपर पांगी मार्ग बार आने से ठप हो गया है वीरवार श्राम तक सूबे की उन्यस अने सरको पर भी वानों के अवज़ा ही बन रही हूदापूर के नजदी कथी रोट नाले में वीरवार श्राम को बढ़ आने से क्षेत में हड कम भजगा हलंके इस घटा में जौन माल का कोई नुकसान नहीं हुआ है कि तरविवार को किनौ और में बादल फटने से भी काफी नुकसान हुआ है